हेलो, जय हिंद। कैसे हैं आप सब लोग? इस सेशन में हम सॉल्व करेंगे प्रैक्टिस सेट तैंतालीस। इसका पहला क्वेश्चन है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, चलिए सॉल्व कीजिए। ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले हम भाग करते हैं, फिर गुणा, फिर प्लस या फिर माइनस। तो इसको आप देखिए, भाग में हम क्या करते हैं, जो पहली वाली फ्रैक्शन होती है उसको रखते हैं सेम, भाग की जगह पे आता है डिवाइड की जगह पे आता है इंटू, और ये वाली जो फ्रैक्शन है दूसरी वाली, इसको हम करते हैं उल्टा, दो बटे एक इंटू में आएगा एक बटे दो, फिर दो से कटेगा ये एक बार, दो से कटेगा यहाँ पे एक बार, तो एक गुणा एक गुणा एक कितना होगा एक, और दो गुणा एक गुणा एक कितना होगा दो। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसको आप देखिए, तीन की पावर तीन की पावर दो का मतलब है तीन की पावर दो मतलब तीन की पावर दो बराबर होता है नौ, तो यहाँ पे आएगा तीन की पावर नौ, और तीन की पावर नौ का मतलब है तीन को हम कितनी बार गुणा करेंगे नौ बार, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी गुणा तीन गुणा तीन, तीन और तीन छः और दो आठ और एक नौ। तो यहाँ पे आप देखिए तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी, ये कितनी बार है चार बार, तो यहाँ पे भी कितना है चार बार, तो इसका मान है इक्यासी और इसका मान भी कितना है इक्यासी। तो इक्यासी गुणा इक्यासी अगर मैं करूँ, इक्यासी गुणा इक्यासी, तो ये आएगा इक्यासी एकम इक्यासी, आठ एकम आठ, आठ अठा चौंसठ, एक आठ और आठ सोलह, यहाँ पे पाँच, यहाँ पे छः, छः हज़ार पाँच सौ इकसठ, इंटू में आएगा तीन, तीन एकम तीन, तीन छक्का अठारह, तीन पंजे पंद्रह और एक सोलह, तीन छक्का अठारह और एक उन्नीस। तो तीन की पावर नौ की वैल्यू कितनी आई है, तीन की पावर नौ बराबर आएगा उन्नीस हज़ार छः सौ तिरासी। अब यहाँ पे हम, यहाँ पे मैंने आपको बताया है दो की पावर कितनी होगी, तीन गुणा दो, दो की पावर तीन गुणा दो बराबर क्या होगा, दो की पावर छः, दो की पावर छः। अब इसको मैं आगे सॉल्व करता हूँ, इसकी वैल्यू कितनी आई थी उन्नीस हज़ार छः सौ तिरासी, और इसकी पावर, इसकी, इसकी वैल्यू कितनी आएगी, दो की पावर छः मतलब होता है चौंसठ, यहाँ पे आएगा चौंसठ। तेरह में से चार गया नौ, तेरह में से चार गया नौ, तो नौ किसमें है, ऑप्शन नंबर डी में। यहाँ पे आप देखिए सात में से छः गया एक, यहाँ पे छः, यहाँ पे नौ, यहाँ पे एक, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इसका आपको क्यूब रूट निकालना है। मैंने आपको बताया था एक से लेकर एक से लेकर पंद्रह तक आपको क्यूब्स याद होने चाहिए, ठीक है। तो इसका क्यूब रूट होगा बारह, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन आप देखिए, ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले हम ये अंदर वाले को सॉल्व करते हैं, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी दो, इसका रूट कितना होगा दो, प्लस में कितना है सात, और ऊपर पूरे के ऊपर क्या है रूट है, तो सात और दो नौ, रूट नौ का मान कितना होगा तीन, ऑप्शन नंबर सी।
अगला क्वेश्चन देखिए, रूट एक सौ इक्कीस, इसकी वैल्यू कितनी होगी, किसका स्क्वायर है, ग्यारह का, तो यहाँ पे आएगा ग्यारह माइनस ये किसका स्क्वायर है, पॉइंट वन का, यहाँ पे आएगा पॉइंट वन, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी दस दशमलव नौ, ग्यारह दशमलव zero minus zero zero point one, दस में से एक गया नौ, यहाँ बचेगा दस, दस में से जीरो गया जीरो, दस, दस दशमलव नौ, ऑप्शन नंबर ए। ये क्वेश्चन कई बार मैं आपको बता चुका हूँ। ये क्या है, ए, ये भी A, A square minus B square upon में क्या है, ए प्लस बी, ये ए है और ये क्या है, बी। तो अगर मैं इसको इस फॉर्मूले को रखूं यहाँ पे तो A plus B into A minus B, A square minus B square बराबर क्या होता है, A plus B into A minus B upon में क्या है, A plus B, A plus B से ए प्लस बी कट गया तो ए माइनस बी, और ए कितना है तीन दशमलव सात तीन दो और बी कितना है एक दशमलव सात तीन दो, दो में से दो गया जीरो, तीन में से तीन गया जीरो, सात में सात गया जीरो और तीन में से एक गया दो, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है the average, the average age of twelve boys is ten years, the if the average age of eleven boys is nine years, what will be the age of twelfth boys. ऐसे क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी करा रखे हैं, तो मैं इसको सीधा सीधा यहाँ पे अब सॉल्व करूँगा। योग बराबर क्या होगा, बारह लड़कों का, बारह लड़कों की आयु का योग, बारह लड़कों की आयु का योग बराबर क्या होगा, बारह गुणा दस यानी एक सौ बीस। फिर ग्यारह लड़कों की आयु का योग क्या होगा, ग्यारह गुणा नौ बराबर ग्यारह नम्मा निन्यानबे। योग बराबर क्या होता है, average into number of data. अब अगर मैं बारहवें लड़के की आयु निकालूं तो बारहवें लड़के की आयु कितनी आएगी, इसमें से इसको माइनस कर दो कितना आएगा एक, यहाँ पे कितना बचेगा दो, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, इसके फैक्टर्स आपको निकालने हैं। आपको मैंने ये सिखाया हुआ है पहले भी, तो एक बार आप फिर से देख लीजिए। इसके साथ गुणा में क्या है एक, तो बीस एकम बीस, और बीस के हम क्या निकालते हैं फैक्टर, दो से कटेगा दस बार, दो से कटेगा पाँच बार और पाँच से कटेगा एक बार। तो इसके फैक्टर क्या होंगे, दो दूना चार गुणा पाँच बराबर बीस और चार धन पाँच बराबर कितना आना चाहिए नौ। तो यहाँ पे नौ की जगह में हम क्या रखेंगे चार धन पाँच, तो एक्स स्क्वायर धन चार धन पाँच गुणा एक्स प्लस बीस, तो एक्स स्क्वायर प्लस क्या होगा यहाँ पे चार गुणा एक्स चार एक्स प्लस पाँच गुणा एक्स पाँच एक्स प्लस में आएगा बीस, यहाँ से कॉमन आएगा एक्स, यहाँ बचेगा एक्स प्लस चार, यहाँ पे चार और यहाँ यहाँ से अगर हम कॉमन लें तो क्या कॉमन आएगा? पाँच। यहाँ बचेगा x, यहाँ पे पाँच चौको बीस। इन दोनों में से क्या कॉमन है? X plus चार, एक्स प्लस चार यहाँ से कॉमन ले लिया, यहाँ बच गया x और यहाँ पे बच गया आपका पाँच। तो ऑप्शन नंबर x plus चार और x plus पाँच, ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, if the radius of a circle is 3.5 centimetre what will be the what will be its circumference. एक सर्कल है और उसकी रेडियस कितनी है? तीन दशमलव पाँच, और तीन दशमलव पाँच को हम लिख सकते हैं सात बटे दो। सरकमफ्रेंस क्या होती है? टू पाई आर, दो गुणा पाई का मान होता है बाईस बटे सात, आर की वैल्यू कितनी है? तीन दशमलव पाँच। इससे ये कटेगा पॉइंट पाँच बार, और पाँच से अगर मैं दो को गुणा करूँ कितना आएगा? दस, और पॉइंट के बाद कितने डिजिट है? एक, तो यहाँ पे भी एक, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई है? एक। तो बाईस गुणा एक बराबर कितना होगा? बाईस। दूसरा, अगर मैं इसको सात बटे दो रखूँ तो दो गुणा पाई का मान होता है बाईस बटे सात गुणा में सात, तीन दशमलव पाँच की जगह में मैंने रखा है सात बटे दो, तो यहाँ पे सात से सात कट गया, दो से दो कट गया, कितना आ गया? बाईस। तो इससे ज़्यादा इजी हो गया है, ठीक है, option number C. How many tangents can be drawn to a circle from a point outside it. एक पॉइंट आउटसाइड है किसके? एक सर्कल के। तो यहाँ से ये पूछ रहा है कितने इस पे टेंजेंट्स हम डाल सकते हैं। तो एक टेंजेंट यहाँ पे जाएगी और एक यहाँ पे, तो कितनी डाली है? एक और एक, दो, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है what will be the simple interest on, ये आपको पी दे रखा है। सिंपल इंटरेस्ट बराबर क्या होता है? P into R into T upon hundred. P की वैल्यू है पाँच हज़ार, आर की वैल्यू है छः और टाइम कितना है दो अपॉन में हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कट गए। यहाँ पे आप देखिए छः दूना बारह और बारह जीरो को जीरो और बारह पंजे साठ यानी छः सौ। इस पर सिंपल इंटरेस्ट कितना मिलेगा? छः सौ रुपये। What percent of sixty kilometre is twenty four kilometre. इसने पूछा है चौबीस जो है साठ का कितना प्रतिशत है, तो चौबीस को लिखेंगे ऊपर और जो टोटल है उसको लिखेंगे नीचे, इंटू में आएगा हंड्रेड, एक जीरो से एक जीरो कट गया, छः से कटेगा ये चार बार और चार गुणा दस बराबर कितना होगा? चालीस, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है Three boys can do a piece of work in two days, how long will it take one boy to do it. यहाँ पे आप फॉर्मूला लगाइए M one into D one बराबर M two into D two. पहले कितने लड़के थे? तीन, यहाँ पे आएगा एम वन में तीन, और दिन कितने लगते हैं? दो, यहाँ पे आएगा दो। बाद में लड़के कितने हैं? एक, इंटू डे इसने हमें पूछा है, ठीक है। तो एक जाएगा यहाँ पे तीन दुना छः अपॉन में जाएगा एक बराबर डी टू, तो एक से अगर मैं इसको डिवाइड करूँ कितना आएगा? छः, ऑप्शन नंबर ए। इसको आपको सॉल्व करना है। 4.5 को डिवाइड करना है 0.0009 से। मैंने आपको बताया था जिसमें ज़्यादा डिजिट अगर पॉइंट के बाद होंगे उसको हम लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कितने हैं? एक दो तीन चार, तो एक के आगे एक दो तीन चार, और यहाँ पे भी एक दो तीन चार डिजिट हम, सॉरी चार जीरो हम लगा के इसको इंटू और डिवाइड कर देंगे। अगर मैं इसको देखूं तो यहाँ पे कितने अंक हैं दशमलव के बाद? दो, तो यहाँ पे दो जीरो से इसका दशमलव पॉइंट इसका हट जाएगा। यहाँ पे आएगा पैंतालीस गुणा सौ यानी पैंतालीस सौ। इसमें कितने जीरो हैं? एक दो तीन चार, चार जीरो से इसके चारों पॉइंट हट जाएंगे। यहाँ पे कितना बचेगा? नौ, नौ से एक कटेगा पाँच यानी पाँच सौ बार। तो इसकी, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। इसको आपको कंप्लीट करना है। यह आपका एक का क्यूब, ये आपका है दो का क्यूब, ये आपका है तीन का क्यूब, ये आपका है चार का क्यूब, ये आपका है पाँच का क्यूब, या यहाँ पे क्या आएगा? छः का क्यूब, और छः का क्यूब क्या होता है? ऑप्शन नंबर सी। तो ये था प्रैक्टिस सेट तैंतालीस। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। चलिए साइनिंग आउट।